हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं PLC DCS interview questions and answers. तो वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें एंड इसको कम्प्लीटली वॉच करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों कि हम PLC DCS के साथ में smps को क्यों यूज करते हैं। तो पहले smps की फुल फॉर्म समझ लेते हैं। S means switched, M means mode, P means power and S means supply. तो smps को कुछ इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि इससे डीसी रेगुलेटेड आउटपुट वोल्टेज हमें मिलता है। अब जो ये रेगुलेटेड डीसी आउटपुट वोल्टेज है वो अनरेगुलेटेड डीसी या एसी वोल्टेज से मिलता है। इसको अच्छे से समझते हैं। smps 220 वोल्ट्स एसी सिग्नल को 24 वोल्ट डीसी सप्लाई में कन्वर्ट करता है। तो ये एक AC to DC converter smps होता है। तो आप रेक्टेंगल से देख लीजिए, यहाँ से 220 वोल्ट अनरेगुलेटेड एसी सप्लाई दी जाती है एंड इस सर्कल से देख सकते हैं ये आउटपुट होता है 24 volt DC regulated DC output होता है। PLC dcs में डीसी सप्लाई की ज़रूरत होती है एंड ये डीसी सप्लाई के लिए हम smps का यूज करते हैं। smps के द्वारा डीसी सप्लाई दी जाती है। डीसी सप्लाई PLC के मॉड्यूल्स को प्रोवाइड की जाती है। ये डीसी सप्लाई जो फील्ड इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको ऑन करने के लिए दी जाती है। यहाँ से देखिए ये जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये ऑफ दिखाए गए हैं एंड यहाँ से देखिए ये जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये ऑन है। ऑन इंस्ट्रूमेंट्स को 24 वोल्ट डीसी सप्लाई जा रही है एंड ये इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ हैं क्योंकि उनको 24 वोल्ट सप्लाई नहीं जा रही है। अब एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए रेक्टिफिकेशन प्रोसेस का यूज किया जाता है। तो आइए दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं आज का। इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि PLC dcs में relays का क्या फंक्शन होता है एंड इनका क्या यूज होता है। PLC panel में relays का यूज डिजिटल आउटपुट मतलब डीओ सिग्नल्स के लिए किया जाता है। इसका अगर एग्जांपल देखें तो मोटर को ऑन ऑफ करना, सोलेनाइड वाल्व को ऑपरेट करना। तो सोलेनाइड वाल्व से आप pneumatic सिलेंडर को भी ऑपरेट करा सकते हैं, किसी बॉल वाल्व या बटरफ्लाई वाल्व को भी ऑपरेट करवा सकते हैं। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करते हुए चलें। तो relays वो स्विचेज होते हैं जो सर्किट्स को इलेक्ट्रॉनिकली या इलेक्ट्रोमैकेनिकली ओपन एंड क्लोज करते हैं।
एंड सिग्नल्स को डिफरेंट कंपोनेंट्स के बीच में ट्रांसमिट करते हैं। तो आइए इसका मतलब समझते हैं, इसका मतलब क्या होता है। तो रिले में दो सर्किट्स होते हैं, एक होता है एनर्जाइजिंग सर्किट एंड जो दूसरा होता है वो होता है कॉन्टैक्ट सर्किट। तो देखिए ये रिले आपको दिखाई गई है एंड एनर्जाइजिंग सर्किट होता है इनपुट साइड पर, यहाँ आप एरो से देख सकते हैं। एंड जो कॉन्टैक्ट सर्किट होता है वो होता है आउटपुट साइड पर। तो इससे सिग्नल डिफरेंट कंपोनेंट्स के बीच में ट्रांसमिट हो जाता है। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए चलें। तो आइए आज का तीसरा क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों, वो है कि हम सिग्नल आइसोलेटर्स को क्यों यूज करते हैं। जो आइसोलेटर्स होते हैं वो ग्राउंड लूप एरर्स को एलिमिनेट करते हैं, नॉइस को रिड्यूस करते हैं and high voltage protection provide करते हैं। इसके अलावा आइसोलेटर्स स्प्लिटर्स की तरह भी काम करते हैं। ये 4 टू 20 मिली एम्पियर सिग्नल्स को दो सिग्नल्स में या चार सिग्नल्स में स्प्लिट कर देते हैं। तो यहाँ से देखिए आपको एक isolator दिखाया गया है, इसके दो आउटपुट हैं। राइट साइड में जो isolator दिखाया गया है इसके चार आउटपुट हैं। तो राइट साइड वाला isolator सिग्नल को चार सिग्नल्स में आइसोलेट करेगा एंड लेफ्ट साइड वाला isolator इनपुट सिग्नल को दो सिग्नल्स में आइसोलेट करेगा, स्प्लिट करेगा। तो इन सिग्नल्स को अलग-अलग जगह भेज देगा, मतलब आइसोलेट भी कर देगा एंड स्प्लिट भी कर देगा। तो isolator के लिए सप्लाई होती है 220 वोल्ट एसी, इसका इनपुट होता है 4 टू 20 मिली एम्पियर्स एंड इसका जो आउटपुट होता है वो भी होता है 4 टू 20 मिली एम्पियर सिग्नल। चलिए चौथा क्वेश्चन ले लेते हैं आज की वीडियो का, वो है PLC cpu के लिए कितनी सप्लाई होती है। ये एक शॉर्ट क्वेश्चन है, इसको देख लेते हैं। तो दोस्तों जो सप्लाई होती है PLC cpu के लिए वो होती है 5 वोल्ट डीसी सप्लाई, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं कि PLC के साथ में हम बैटरीज को क्यों यूज करते हैं, तो इसका आंसर देख लेते हैं। तो PLC के साथ जो बैटरीज यूज होती हैं उनका यूज किया जाता है प्रोग्रामिंग बैकअप के लिए। यहाँ पर आप सर्कल से देख सकते हैं, देखिए ये PLC की बैटरीज होती हैं, इनको हम प्रोग्रामिंग के बैकअप के लिए यूज करते हैं।
तो अगला क्वेश्चन ले लेते हैं दोस्तों कि जो PLC CPU होता है उसमें क्या-क्या फॉल्ट्स होते हैं और उनका क्या स्टेटस होता है, इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। तो आपने देखा होगा सीपीयू कुछ इस तरह का रहता है एंड इस पर कुछ इस, ये लाइट्स रहती हैं और कुछ लिखा हुआ होता है S F, B F, M A I N T, D C five volt, F R C E, run, stop, इन सब का क्या मतलब होता है, चलिए इसको समझते हैं। तो एस एफ का मतलब होता है सिस्टम फॉल्ट, तो इसका मतलब हो गया कि सिस्टम में कहीं फॉल्ट आ जाना। तो सिस्टम फॉल्ट तब आता है जब प्रोग्रामिंग एरर होती है या हार्डवेयर एरर होती है। तो सिस्टम फॉल्ट पे आपने देखा होगा कि इस तरह की रेड लाइट जल जाती है, तो ये पहचानने का तरीका है, अगर एस एफ वाली रेड लाइट जल रही है तो सिस्टम फॉल्ट आ रहा है। अब देख लेते हैं बस फॉल्ट। तो दोस्तों बस फॉल्ट तब होता है जब कम्युनिकेशन बस में एरर आ जाता है, जैसे कि लिंक फेल हो जाना। तो इसको अच्छे से समझते हैं। मान लीजिए कम्युनिकेशन बस है एंड कम्युनिकेशन हो रहा है PLC के सीपीयू एंड मॉड्यूल्स के बीच में, तो किस तरह के फॉल्ट्स आ सकते हैं, जैसे कि प्रॉपर एड्रेस डिफाइन ना कर पाना एंड इसके अलावा मॉड्यूल्स की साइड में लूजिंग होना। तो ये कुछ रीजंस हो सकते हैं बस फॉल्ट के। तो जैसे सिस्टम फॉल्ट में एसएफ पर रेड लाइट आती है, बस फॉल्ट में बीएफ वाले पर रेड लाइट जलने लगेगी। तो M A I N T का मतलब होता है मेंटेनेंस, तो इसका मतलब होता है कि PLC को मेंटेनेंस की ज़रूरत है। तो ये फॉल्ट बहुत रेयर होता है दोस्तों। अगला देख लेते हैं डी सी फाइव वोल्ट। इसका मतलब ये है कि PLC CPU को सप्लाई ओके है। जब डी सी फाइव वोल्ट पर ग्रीन लाइट जल जाएगी तब इसका मतलब PLC CPU को सही सप्लाई जा रही है। एंड फोर्स का मतलब होता है किसी वैल्यू को फोर्स करके देना। तो रन का मतलब होता है कि PLC अंडर रन कंडीशन है, मतलब रन कर रहा है। एंड स्टॉप का मतलब होता है PLC स्टॉप मोड में है। तो देखिए यहाँ से सर्कल से आपको एक ये मोड दिखाया गया है PLC का, तो ये किस मोड में है, वीडियो को पॉज करिए और बताइए किस मोड में है। चलिए हम ही बता देते हैं किस मोड में है। तो PLC हेल्दी मोड में है, तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर इस तरह से दोनों लाइटें जल रही हैं तब PLC हेल्दी मोड में मानी जाएगी। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की video. Thanks for watching the video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड instrumentation की इंग्लिश एंड हिंदी वीडियोस के लिए बने रहें हमारे साथ में। Thanks for watching.